Hello Fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज मैं आपके लिए Thai BL drama Boss and Babe के एपिसोड फोर्थ का पार्ट वन लेकर आई हूँ। अगर अभी तक आपने बाकी के एपिसोड्स नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। So without further ado let's get into the video. पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि गन सर के साथ उसके गांव उसके घर आता है। सर गन को उसकी गांव की सैर करने चलने के लिए कहता है, पर गन चाह रहा होता है कि घूमने के बजाय सर अपने फैमिली के साथ वक्त बिताए और सर को उसका ख्याल रखने की ज़रूरत नहीं है। सर गन को इतना ज़्यादा सोचने से मना करता है और कहता है कि अगर गन को किसी बात का दोषी ठहराया भी जाएगा तो इस बात का कि कल गन ने उसे किडनैप करके उसके साथ सो गया था, जबकि उसे अपने मम्मी या दादी के साथ सोना चाहिए था। और रही बात अपनी फैमिली के साथ वक्त बिताने का, तो उसने जितना वक्त बिताया है वो काफ़ी है। वो इससे ज़्यादा समय तक अपनी फैमिली के साथ नहीं रह सकता, नहीं तो उसकी माँ उसके ज़्यादा बोलने की वजह से परेशान हो जाती है। उनका बस चले तो सर को यहाँ से समय से पहले ही वो भगा दे। सर से परेशान होकर ही तो उसकी माँ ने इतना खर्चा करके उसे बैंकॉक पढ़ने भेजा। सिर्फ गन ही है जो उसके पास रहना चाहता है। सर की बातें सुनकर गन स्माइल करता है। आगे सर पूछता है कि कहीं गन को उसके चार्म से प्यार तो नहीं हो गया। गन धीरे धीरे सर के करीब जाने लगता है और कहता है कि जब वो कोई भी बिजनेस करता है तो हमेशा अपने प्रॉफिट के बारे में सोचता है। बहुत जल्द ही सर को पता चल जाएगा कि कौन किसके प्यार में पड़ गया है। सर को गन की बातें समझ में नहीं आती है, इसलिए वो गन को अपने साथ घुमाने ले जाता है। सर के पास उसकी बहुत पुरानी बाइक होती है जिसमें आज वो गन के साथ घूमने जाने वाला है। बाइक देखकर गन साफ साफ मना कर देता है कि वो इस लोहे की कबाड़ में नहीं बैठेगा। सर बुरा मान जाता है कि गन उसके प्यारे से बाइक को लोहे का कबाड़ बोल रहा है। सर जबरदस्ती गन के पॉकेट से उसकी कार की चाबी लेकर अपनी माँ को रखने के लिए दे देता है। गन सर को चाबी फेंकने से मना करता है क्योंकि अगर चाबी खराब हो जाएगी तो वो लोग घर वापस कैसे जाएंगे। सर कहता है कि गन की कार बहुत महंगी है, अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का इस्तेमाल करके कार की कंपनी पर केस कर सकता है। जिस पर गन कहता है कि अगर सर को ताज़ी हवा लेनी होगी तो उसके कार में सनप्रूफ भी है, वो उसे ओपन करके गोल्डन रिट्रीवर जो कि एक कुत्ते की प्रजाति है उसकी तरह सर भी बाहर निकाल सकता है। सर को गुस्सा आता है कि गन उसे कुत्ते से कंपेयर कर रहा है। सर आखिरी बार गन से पूछता है कि वो उसके साथ आ रहा है कि नहीं। गन मना कर देता है, इसलिए सर धमकी देता है कि गन को रात का डिनर नहीं मिलेगा, इसलिए ना चाहते हुए भी गन को सर के बाइक पर बैठना पड़ता है। गन बेचारा सोचता है कि उसने पता नहीं कौन से कर्म किए हैं जो ये सब उसे झेलने पड़ रहे हैं।
सर पहले तो मजाक करता है कि उसे जीटीए गेम में बाइक राइडिंग की बहुत प्रैक्टिस है। फिर वो कहता है कि गांव में उसके जैसे बच्चे आठ साल की उम्र से ही बाइक चलाना सीख लेते हैं, क्योंकि या तो यहाँ पर उन्हें पैदल चलना पड़ता है या फिर बाइक राइड करना पड़ता है। सर गन को कसकर उसे पकड़ने के लिए कहता है क्योंकि अब वो बाइक बहुत तेज चलाने वाला है। गन को डर होता है कि कहीं बाइक के सारे चक्के ना बाहर आ जाए, वो तो सरप्राइज हो जाएगा अगर ये बाइक 50 किलोमीटर प्रति घंटा भी चल जाए तो। फिर भी सर गन की बात नहीं सुनता है और बाइक तेज चलाने लगता है। सबसे पहले वो लोग खाने के लिए रुकते हैं, पर गन का पेट अभी तक सुबह के नाश्ते से भरा हुआ रहता है, जिस पर सर का कहना होता है कि बाइक पर राइड करने से गन को फिर से भूख लग जाएगी। गन नोटिस करता है कि आसपास के लोग उनके बारे में बातें कर रहे हैं, जिससे गन को बहुत वियर्ड लगता है। सर कहता है कि वो जगह बहुत छोटी है, वहाँ पे सभी लोग एक दूसरे को जानते हैं। गन यहाँ का नहीं है इसलिए लोग उसे घूर रहे हैं। थोड़ी देर घूमने के बाद सर और गन ड्रिंक करने के लिए रुकते हैं। गन नोटिस करता है कि सर ने एक एक्स्ट्रा ड्रिंक ऑर्डर किया है जो वो पी नहीं रहा। सर इस बारे में कुछ नहीं कहता है और गन को कहीं और घुमाने ले जाने से पहले एक तालाब के पास ले जाता है। सर उस एक्स्ट्रा ड्रिंक को वहीं साइड पर रख देता है। सर गन से पूछता है कि क्या उसके इंटर्नशिप खत्म होने के बाद गन उसके लिए रोएगा, जिस पर गन कहता है कि अगर वो रोएगा तो सर क्या करेगा, पर बेचारा सर इसमें कर ही क्या सकता है, वो बस गन को बच्चों की तरह रोने से मना कर सकता है। इस बार गन सर से पूछता है कि अगर वो सर को अपने कंपनी में परमानेंट एम्प्लॉय के तौर पर हायर करना चाहेगा तो क्या सर उसके लिए रुकेगा। सर बिना सेकंड गवाए मना कर देता है क्योंकि उसे ऑफिस जॉब पसंद नहीं है, जिस पर गन पूछता है कि उसे जॉब नहीं पसंद है या फिर वो। सर दोनों को नापसंद करने की बात कहता है। बेचारा गन उदास होकर पूछता है कि क्या सर सचमुच उसे पसंद नहीं करता है। उल्टा सर गन से पूछता है कि उसे कब ये बात पता चला कि वो लड़कियों को पसंद नहीं करता है। गन को तो ये बात याद भी नहीं होती है। गन बताता है कि जब उसकी माँ को पता चला था कि वो गे है तो उसकी माँ मेडिटेशन कराने के लिए उसे मंदिर ले गई थी, इस उम्मीद से कि उनका बेटा ठीक हो जाएगा। उसकी माँ ने उसे पहले जैसा करने के लिए बहुत चीज़ें की, पर अंत में उन्होंने हार मान लिया। सर कहता है कि ये सच है कि उनके पेरेंट्स ने उन्हें जन्म दिया, पर अंत में वो अपने लाइफ के मालिक होते हैं। सर गन से ये सवाल इसलिए कर रहा होता है क्योंकि वो जानना चाहता है कि अपने लिए सही इंसान को वो कैसे चुन सकता है। गन उससे पूछता है कि क्या सर ने कभी किसी को पसंद या फिर किसी से प्यार किया है। ये सवाल सुनकर सर ड्रिंक की तरफ देखने लगता है और एक लड़की के बारे में सोचता है जिसे ये ड्रिंक बहुत पसंद है। सर की आंखें बताती है कि वो उस लड़की को कितना पसंद करता है। सर गन के सामने एडमिट भी करता है कि वो किसी को पसंद करता था, जिस पर गन कहता है कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो इंसान लड़का है या फिर लड़की, अगर उस इंसान के साथ उसे प्यार महसूस होता है तो इसका मतलब वो इंसान उसके लिए सही है। उसी तरह जिस तरह सर इस वक्त जो फील कर रहा, सर को फिर से गन की आखिरी वाली बात समझ में नहीं आती और कहता है कि वो क्या ही फील कर रहा है। सर गन को वापस चलने के लिए कहता है। गन के पैर दर्द करने लगते, इसलिए गन अपना हाथ सर को पकड़ने के लिए देता है। सर उसका हाथ पकड़ने के लिए आगे अपना हाथ करता है, फिर वो पीछे खींच लेता है जिससे गन गिरते गिरते बचता है। सर कहता है कि अगर गन उठ नहीं पा रहा है तो वो बाद में चलकर घर आ सकता है, इसलिए गन को चलकर जाना ही पड़ता है। सर गन को खुलकर सांस लेने के लिए कहता है कि तभी अचानक सर बाइक रोक देता है क्योंकि उसके सामने एक कुत्ता आ जाता है, लेकिन गन को ये बात नहीं पता होती, इसलिए गन कहता है कि ठंडी हवाओं में सांस लेने के लिए सर को बाइक रोकने की ज़रूरत नहीं थी, वो बाइक धीरे धीरे भी चला सकता है। तभी सर बताता है कि अब ये कुत्ता उनका पीछा करने वाला है, इसलिए सर गन को जोर से उसे पकड़ने के लिए कहता है। गन बेचारा डर जाता है और सर को सच में जोर से पकड़ लेता है। देखते देखते सच में कुत्ता उन्हें दौड़ाने लगता है। गन की तो हालत खराब हो रही होती है पर सर को बहुत मजा आ रहा होता है। फाइनली कुत्ता उनका पीछा करना बंद कर देता है। वो लोग अपनी बाइक रोकते हैं। अब जाकर गन को चैन की सांस आती है। गन का चेहरा देखकर सर को हंसी आती है। सर कहता है कि ज़िंदगी को इतना भी सीरियस तरीके से नहीं लेना चाहिए, लेकिन गन को लगता है कि सर को कभी-कभी ज़रूर सीरियस होना चाहिए। सर स्माइल करते हुए कहता है कि उन दोनों की लाइफ कितनी अलग है, अगर उन दोनों को मिलाकर आधा-आधा अलग किया जाए तो वो लोग बैलेंस हो जाएंगे। सर जब फिर से बाइक चलाने वाला होता है तो गन उसे कसकर पकड़ लेता है, जिस पर सर कहता है कि अगर वो इसे इतनी ज़ोर से पकड़ेगा तो उसे सांस कैसे आएगी, कहीं वो गाड़ी चलाते चलाते मर ना जाए। पर गन को अभी भी डर होता है कि कहीं वो उस बाइक से गिर ना जाए, इसलिए गन को अभी तक डरते हुए देखकर सर कहता है कि क्या गन को शांत कराने के लिए उसे उसके फोरहेड पर किस करना होगा। गन किस पाने के लिए जल्दी से खड़ा हो जाता है, लेकिन सर तो मजाक कर रहा होता है, इसलिए वो चुपचाप गन को बैठने के लिए कहता है। सर बाइक स्टार्ट करने की कोशिश करता है पर बाइक स्टार्ट नहीं हो पाती है, इसलिए गन उसके लिए बाइक की चाबी घुमाता है जिससे बाइक स्टार्ट हो जाती है। सर स्माइल करता है और वो लोग घर की तरफ निकल पड़ते हैं। एपिसोड फोर्थ का पार्ट वन यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा तो आप लाइक, कमेंट और शेयर भी कर सकते हैं। एंड अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस तरह आप हमारे फैमिली का एक और हिस्सा बन सकते हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.